नमस्कार सिक्षार्थियों, प्रतिस प्रधार रहित बाजार भाग चार, आज की इस क्लास में हम सुक्ष मर्शास्त के मेन मार्केट फॉर्म के एक बहुत ही महतपूर चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं, इस चैप्टर में हम अलपा धिकार और दोया धिकार के बारे में अलपा धिकार बाजार की एक ऐसी अवस्था होती है, जिसमें कुछ बड़े विक्रेताओं के मद्ध ही प्रतियोगिता होती है, पस्तु एक समान या विवेदात्मक हो सकती है जहां तक अलपा धिकारी की बात है इसका नाम अलपा धिकारी इसलिए पड़ा है क्योंकि Competition Among a Few Sellers मात्र कुछ ही विक्रेताओं के मद्धे प्रतियोगिता होनी है ये विक्रेता एक समान समरू बस्तू को भी बेच सकते हैं या बस्तू भी भेद भी कर सकते हैं अगर हम इस चित्र को देखते हैं तो हम पाते हैं कि चारो के चारो चित्र में एक तरफ अगर हम Network Connections की बात करते हैं SIM Providers की बात करते हैं तो SIM Providers में भी मात कुछ कंपनिया ही आपस में प्रतियोगिता करने के लिए बात दे हैं जहां तक हम Automobiles Industries क्या देखते हैं तो भारत में Automobiles Industries भी आप अपने Fingers पर काउंट कर सकते हैं कि कार बनाने वाली कितनी कंपनिया आपके देश में उपलब्ध हैं अगर हम Newspaper की बात करते हैं खास करके English Newspaper की बात करें तो वो भी आप देखेंगे कुछ ही बड़े Printing Houses हैं जो की Famous अगबारों को चलाते हैं Mobile बनाने वाली कंपनियों की अगर हम बात करें तो Mobile बनाने वाली कंपनिया भी भारत में Fingers पे आपकी उगलियों पे गिनी जा सकती हैं तो चाहे वो Mobile Manufacturing Company की हम बात करें चाहे Connection Provider या Sim Provider Company की हम बात करें चाहे हम Car Manufacturing Companies की बात करें चाहे हम Newspaper की बात करें यह चारो के चारो छेतर में हम देखते हैं कि कुछ ही विक्रेताओं के मद्द घोर प्रतियोगिता पाई जाती है अलपा धिकारी वास्तों में कपटपूर्व या गैर कपटपूर्व अलपा धिकारी हो सकता है Collisive and Non-Collisive जिसे कहते हैं अलपा धिकारी अगर आपस में एक समझोता कर लेते हैं तो वो Cartel फॉर्म कर सकते हैं और Cartel फॉर्म करने की अवस्था में वो एका धिकारी की तरह व्योहर करना सुरू कर देते हैं अलपाधिकारी सेहोगात्मक और गैर सेहोगात्मक अलपाधिकारी भी हो सकता है एक समान वस्तू और बिभेदात्मक अलपाधिकार भी पाया जाता है इसकी कुछ प्रमुक भिशेष्टाय निम लिखीता है सबसे पहली बात तो अलपा धिकारी में मात कुछ ही बड़ी फर्म में उपस्तित होती है इन फर्मों की संख्या आप अपने फिंगर्स पे भी काउन कर सकते है मैंने आभी आपको बताया कि किन किन छेत्रों में अलपा धिकारी आप सपस्ट रूप से देख सकते है दूसरी बात है इन सभी अलपा धिकारी का आपस में एक दूसरे पर निर्भरता होती है अगर कोई एक अपनी बस्तु की कीमत को कम कर देता है तो सभी अलपा धिकारी को अपनी अपनी बस्तु की कीमत को कम करना पड़ता है अभी recent समय में पिछले कुछ समय में आपने देखा होगा कि जो connection provider या SIM provider company है एक famous company ने बहुत सस्ता internet provide करना शुरू कर दिया जैसे उसने अपने connections की कीमत कम की सभी कमपनियों को सभी अलपाधिकारियों को अपने connections की कीमत को कम करना पड़ा इसी तरह आप देखेंगे कि लेकिन अगर कोई एक अलपाधिकारी अपनी बस्तू की कीमत को बढ़ाता है तो कोई उसको follow नहीं करता अनिश्चित मांगवक्र इसलिए अलपाधिकारियों का मांगवक्र अनिश्चित होता है किंड होता है एक particular point पे rigid हो जाता है उस particular point पे उस particular price से ना तो वो कम होता है ना अधिक होता है एक बार जो कीमत अलपाधिकारी आपस में निर्धारित कर लेते हैं उस कीमत से कम अगर वो करता है तो सभी को कम करना पड़ता है पूरी इंडस्टी में लॉस होने लगता है सभी को अगर उन में से कोई एक कीमत को बढ़ाता है तो कोई भी उसको follow नहीं करता है कोई भी अपनी अपनी बस्तूर की कीमत को बढ़ाता है ऐसी स्थिती में कीमत को बढ़ाने से और घटाने से किसी अलपाधिकारी को कोई फायदा नहीं होता है इसलिए कीमत द्रिड़ता की स्थिती अलपाधिकारी की एक अन्य प्रमुक भी सिस्था होती है इन में आपस में गला काट प्रत्योगिता पाई जाती है Do or die, survival of the fittest ये सारे के सारे मुहावरे अलपाधिकारियों के मद्धे पाई जाते हैं अगर इन में आपसी समझोता नहीं होता अगर काल्टेल फॉर्मेशन नहीं होता काल्टेल फॉर्मेशन अगर नहीं होता तो आपस में इनको अत्याधिक कम्टिशन का सामना करना पड़ता है पेटेंट अधिकार इत्याधी से प्रिवेश में रुकावट इसकी एक अन्य विसेश्था है कि अलपा अधिकारी में जो भी उत्पादक होते हैं वो कोशिस करते हैं कि कोई नया उत्पादक उसमें एंटर ना करें चाहे वो पेटेंट के अधिकार से हो चाहे वो कोई अन्यतिक और अन्यतिक तरीका हो और वो कोशिस करेंगे कि किसी प्रकार से कोई नया उत्पादक उसमें एंटरी ना कर पाए इस slyde में आपको अलपाधिकारी का मांगवक दिखाई पर रहा है जो कि के बिन्दू पर किंग्ड है अथवा ब्रोकन है तूटा हुआ है यह दिखाता है कि के एन इस अलपाधिकारी की बस्तू की कीमत है जो कि कम या अधिक नहीं हो सकती अगर अलपाधिकारी बस्तू की कीमत को कम करेगा तो इसके सारे प्रतियोगी अलपाधिकारी अपनी बस्तू की कीमतों को कम कर देंगे और अल्टीमेटली उसको बस्तू की कीमत कम करने का फायदा नहीं मिलेगा वस्तु की कीमत कम करके, अगर आप चाहते हैं कि क्रेता आजाएंगे, तो वस्तु की कीमत को कम करने के आप आकरसित नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सभी Competitors बस्तु की कीमत को कम कर देंगे, अपने-अपने customers को retain रखने के लिए, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, कि recent समय में कुछ ही महीनों कुछ ही एक दो साल पहले ही जब एक famous company ने अपने mobile connections की कीमत को कम किया सभी rivals को भी अपनी अपनी बस्तू की कीमतों को कम करना पड़ा तो ऐसे case में customers को कीमत कम करके आकरसित करने की policy fail हो जाती है जब कि अगर ये अपनी बस्तू की कीमत को बढ़ाएगा तो कोई इसको follow नहीं करेगा ultimately इसे loss हो जाएगा तो ये बताता है कि के बिंदू पर मांग वक इसका द्रिड हो जाएगा और इसके बाद मांग अत्यादिक low shield और low shield की इस्तिती पाई जाएगी ये इसकी खासियत है अलपा धिकारी का अलप काली संतूलन अगर हम देखें तो AC और MC वक्र सेम है अलपा धिकारी को अलप काल में अस्मान लाब मिल सकता है सामान लाब भी मिल सकता है और हानी भी हो सकती है इस particular रिखाचित में आप देखिए हरे रंग का जो area है हम पाते हैं कि प्राइस ओपी जो है वो OC से अधिक है ऐसी स्थिती में इस फर्म को जो हरे रंग का इच्छेत फल है ये सारा का सारा अस्मान लाब का इंडिकेटर है जबकि दूसरा अलपा धिकारी का है जिसका औसत और सीमान लागत वक्रम से थोड़ा उचा है ऐसी स्थिती में हम देखते हैं संतुलन बिंदू पर उसकी कीमत और औसत लागत समान है इसलिए इस फर्म को इस अलपा धिकारी को सामान लाब से संतुस्ट होना पड़ेगा जबकि लाल रंग का जो रिखाचितर है ये अलपा धिकारी के हानी को दिखा रहा है क्योंकि संतुलन बिंदू पर जब हम पर्पिनिकुलर ड्रॉ करते हैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पर हम पाते हैं कि ओपी ओसी इसकी कीमत और औसत लागत है जबकि ओपी इसकी प्राइस है ऐसे इस्तिति में ओपी कम है ओसी से इसलिए जो रेट कलर का एरिया है ये एरिया असमान हानी को दिखा रहा है तो अलपकाल में अलपा धिकारी को असमान हानी भी हो सकती है और नासामान लाब भी हो सकता है और हानी भी हो सकती है तीनों वस्ताय सम्भों है जहां तक अलपा धिकारी के दीर काली संतुलिंद की बात है तो यह अनिश्चित पाया जाता है उसका मुख्य कारड है गला काट प्रतियोगिता इनमें अल्टीमेटली या तो संजोते के रूप में कन्वर्ट हो जाती है आपस में लोग संधृता कर लेते हैं कार्टेल फॉर्मेशन कर लेते हैं या फिर धीरे दीरे मॉनोपॉली की त Refer और अमेल्गमेशन होते होते मॉनोपॉली की तरफ एकाधिकारी की तरफ अगरसरित हो जाते है लाप्रत बस्तू के उत्पादन की और गमन ऐसा भी होता है कि अगर किसी अलपाधिकारी को हानी हो रही है तो वो एक बस्तू के उत्पादन को छोड़ कर किसी ऐसी बस्तू के उत्पादन पर चला जाता है जो कि उसे और अधिक लाप डान करें ये भी देखा गया है कि अलपाधिकारी कई सारी बस्तों का उत्पादन आपस एक साथ प्रारम कर देते हैं अगर हम cold ring के मामले में लें तो हम देखते हैं कि एक ही उत्पादक विभिन प्रकार की cold rings हर प्रकार के कंजूमर के लिए उत्पादन करना प्रारम कर देता है वो चाहता है कि समाज में उपलब्ध हर प्रकार का उपभोगता उसकी बस्तू को खरी दे तो यह अलपा धिकारी की खासियत होती है कि वो कंजूमर औरियंटेड ऐसी बस्तू को उत्पादन करना सुरू करता है जिसमें उसको उसका लाव बना रहे साथ ही बिक्रे लागतों के कारण वो अपनी ब्रैंडिंग को इतनी मजबूत कर देता है कि कस्टमर के सामने उस बस्तू को खरीदने के लावा बाकी सारे विकल्प कम दिखाई पड़ते हैं घरती हुई उत्पादन के साधन तथा रिडात्मक उत्पादन के सिध्धान से बचने का प्रियतन भी करता रहता है अलपा धिकारी लॉंग रन में प्रोडक्ट डाइवर्सिपिकेशन या फिर नए-ने बस्तू के उत्पादन या वस्तू भीवेत करके वह कोसिस करता है कि घरते हुए उत्पादन के सिध्धान से बचे रिडात्मक उत्पादन के सिध्धान तक पहुचने की नौबत ही ना आए आए अब हम दोयाधिकारी के बारे में पढ़ते हैं दोयाधिकारी डूओ प्लस पॉली यानि दो सब्दों को मिलाकर बना गया है बाजार की एक ऐसी के सामने रख रहा हूं और आप सब बुधिमान हैं इसको देखते ही समझ साएंगे कि आज आपके देश में कोल्डिंग के मामले में सारी की सारी कोल्डिंग की जो छोटी-छोटी कंपनिया थी वो मर्ज होकर या उन्होंने अपने आपको बेच करके खाली दो बड़े विक्र कोल्डिंग के छेत्र में दो बड़े विक्रिता पाए जाते हैं और इन दोनों बड़े विक्रिताओं ने प्रोड़क्ट डाइवर्सिफिकेशन टेकनिक का इस्तेमाल किया और अपनी वस्तूं को इतनी सारी वेराइटी में कन्वर्ट कर दी है कि उभुगता को किसी प्रक अगर कोल्डिंग चाहिए तो मजबूर है इन्ही दोनों विक्रिताओं के पास जाए मात्र दो ही विक्रिताओं के मध्ध प्रतियोगिता और यह दोनों के दोनों निकट प्रतिस्थापन बस्तूयों उत्पादन करते हैं अगर आप देखेंगे कि एक कंपनी ने ब्लैक कल कोल्डिंग उत्पादन किया तो इसकी दूसरी कंपनी भी अगर महिलाओं के लिए बच्चों के लिए एक कंपनी हलका कोल्डिंग बनाती है तो दूसरी कंपनी भी बनाएगी उसी तरीके से पैटरन पर तो इनका जो प्रोड़क्ट होता है अठ्याधिक निकट करने के लिए सबसे महेंगे क्रिकेटर्स का सहरा लेती है तो दूसरी कंपनी अपने प्रोड़क्ट का विस्तार करने के लिए सबसे महेंगे एक्टर का सहरा लेती है तो प्रचार प्रसार के माध्य में भी आपस में प्रतियोगीता इन में पाई जाती है प्रतिक्रिया का आधार प्रतियोगी की क्रिया पर निर्भर करता है पर शिक्षो क्योंकि दो ही विक्रेता हैं इसलिए हम देखते हैं कि सामने वाला का रियक्षन कैसा होगा उसी पर मेरा रियक्षन डिपैंड करेगा तो सामने वाले के action पे मेरा reaction depend करेगा, यही इसकी reactionary curve हम आगे चलके बनाते हैं, your reaction depends on action, इनका मांगवक अनिश्चित होता है और इनके मध्य गला काट प्रतियोगिता होती है, अगर समझोता होता है तो एक अधिकार बन जाता है, इसकी और कुछ बिसेश्टाएं होती है, प् प्रिवेश नहीं कर सकती, अगर प्रिवेश करती है तो अलपा धिकार बन जाएगा, दोया धिकार समाप्त हो जाएगा, क्योंकि बस तो यह निकट प्रतिस्थापन है, इसलिए इनके मध्य competition बहुत ही भेंकर होता है, और survival of the fittest की थोड़ी लागो होती है, विक्रे लागत ही ये सुनिश्चित करती हैं कि वो बाजार में survive करेगा या नहीं करेगा, अनिश्चित क्रिया प्रित्क्रिया अधारित ब्योहार, ये इसकी अन्य विशिष्था है, आपका क्रिया पर ही प्रित्क्रिया निर्वर करेगी, इसलिए इसको predict करना बहुत मुश्किल होता है, क एका धिकारिक प्रतियोगिता, अलपा धिकारी और दया धिकारी, इन सभी के मध्य हम विभिन आधारों पर अंतर करेंगे, विक्रेताओं की संख्या की अगर हम बात करें, तो पूर प्रतियोगिता में विक्रेताओं और क्रेताओं दोने की संख्या अधिक होती है, एका ध जंको कंट कर सकते हैं अपने फिंगर्स फुम दोयाधिकारी में मात दो भी क्रेता पाएजाते बाकि सब क्रेता होते हैं अगर हम प्रवेस की स्वतंत्र तर तरह की बात करें तो फर्मो का आवा गमन पूर रूप से स्वतंत्र होता है यह पूर प्रतियोगत्या की खासियत है एका धिकारी में प्रवेश संभो ही नहीं है क्योंकि अगर प्रवेश होगा तो दोया धिकारी बन जाएगा एका धिकारिक प्रवेश संभो ही नहीं है क्योंकि अगर दोया धिकारी में प्रवेश होता है तो वो दोया धिकारी से अलपा धिकारी आवस्ता में कनवर्ट हो जाता है मांगवक्र के सभाव की हम बात करें तो मांगवक्र पूरप्रतियोगी फर्म का पूरतिया लोशील होता है निश्चित उद्योग द्वारा की निर्धारित कीमत पर एक पूर प्रतियोगी फर्म चाहे जितनी मात्रा को बेश सकता है उसकी अनिश्चित मांग है जबकि एक अधिकारी के समख बेलोजदार मांगवक्र होता है वे अपनी वस्तु की कीमत का निधारण कर सकता है लेकिन फिर भी उसे मांगवक्र की लोच का ध्यान में रखना होता है एक अधिकारी की पृतियोगीता में लोच सील मांगवक्र होता है मांग का नियम लागू होता है लेकिन मांगवक एका धिकारी की तुलना में यहां पे लो सील पाया जाता है क्योंकि उसके जैसे बहुत सारे विक्रेता बाजार में उपलग्ड है अलपा धिकारी के केस में मांगवक तिंग्ड होता है एक निश्चित बिंदू पर आकर वो तूट जाता है उस निश्चित बिंदू की रिजिडिटी ये बताती है कि अब आप इस प्राइस को चेंज करना आसान नहीं होगा और अगर बस्तू की कीमत को कम करेगा सेलर तो सभी निकट पतिस्थापन जो बस्तू हैं उसके कमपटीटर से वो भी अपनी अपनी वस्तू की कीमत को कम कर देंगे और उसे कस्टमर्स को अट्रैक करने का कोई स्कोप नहीं मिलेगा मांगवकर अनिश्चित हो जाता है जब हम दोया धिकारी की बात करते हैं क्योंकि यहां आपका रियक्षन डिपैंड करेगा सामने वाले के एक्षन पे दीरकालीन संतूलन की अगर हम बात करें तो पूर्प्रतियोगिता में आप देखेंगे सामान इलाव मिलता है जबकि एका धिकारी को दीरकाल में असमान इलाव मिलता है इसके अलावा अगर हम एका धिकारी पृतियोगी की बात करते हैं तो उसको भी सामान इलाव मिलता है जबकि अलपा धिकारी को असमान इलाव और साथी दूए धिकारी को भी असमान को क्योंकि प्रोड़क्ट डाइवर्सिफिकेशन की तरफ जाते हैं और वो एक प्रोड़क्त की जगा, दूसरी प्रोड़क्त, एक इंडस्टी की जगा, दूसरी इंडस्टी में जाने में कोई हिचकते नहीं है, इसलिए इनको अस्मान इलाग ही मिलता है. जहां तक विक्रे लागतों की बात है विक्रे लागते पूर प्रतियोगिता में बिल्कुल नहीं पाई जाती जबकि एकाधिकारी में अगर वह बाजार का विस्तार करना चाहता है तो उसे आवश्यक रूप से अपनी बस्तू का प्रचार प्रसार करना पड़ता है जबकि एकाधिकारी की प्रतियोगिता में ये बहुत ही महतपूर हो जाता है और जहां तक अलपाधिकारी की बात है वहां तो जीवित रहने के लिए सर्वाइब करने के लिए भी फर्म को अपनी बस्तु का प्रिचार प्रसार करना पड़ेगा और दोया धिकारी में तो अपनी ब्रेंडिंग उसे अगर नहीं करेगा बिक्रे लागतों पर अगर खर्च नहीं करेगा तो निश्चिते कस्टमर्स की पर्शेजिंग इंटेंसिटी कम हो जाएगी अगर हम संसादनों के अनुकूलतम प्रियोग की बात करते हैं तो संसादनों का अनुकूलतम प्रियोग पूर प्रित्योगिता में पाया आता है क्योंकि यहां पर अधिक्तम वस्तु की मात्रा उपलब्ध होती है नियूंतम कीमत और नियूंतम आउसात लागत पर जबकि MC-MR के तो बराबर होता है लेकिन ये कॉम्बिनेशन के तुलनाक में संतुलन कीमत पर असमान इलाब पराप्त कर रहा होता है क्योंकि AR उसका AC से अधिक है अगर हम एक अधिकारिक प्रित्योगिता जी बात करते हैं हलाकि इसको सामान इलाब मिलता है फिर भी यहाँ पर संसाधनों का अनकूलतम प्रियोग नहीं होता क्योंकि कॉम्बिनेशन ओफ MC और MR और AC-AR दोनों अलग-अलग कॉम्बिनेशन में इकुल तो होते हैं लेकिन कॉम्बिनेशन ओफ माजिनल्ग इस नट एकुल तो तो इसी स्थिती में उभोकता के शोषड होने की कुझाइस होती है आलपा धिकारी और दोया धिकारी में तो निश्शित है उभोकता को शोषित होना ही होना है जहां तक मांगवकर की बात है तो आप देखेंगे कि सबसे पहला मांगवकर एका धिकारी का है जो कि बेलोजदार है दूसरा मांगवकर हरे रंग का है ये एका धिकारी प्रतियोगी फर्म का है और तीसरा मांगवकर आप देखेंगे पूर प्रतियोगी फर्म का है जो कि को दिखा रहा है दीर कालीन संतूलन अगर हम तीनों की बात करते हैं तो सबसे पहले आप पूर प्रतियोगी फर्म का देखिए AC-MC को इंटरसेट कर रहा ब्लैक कलर का है सबसे बड़ा डाइग्राम है लेफ्ट साइड में और दूसरा अगर हम देखते हैं तो दूसरे में आप एका धिकारी को अब नावरोल प्रॉफिट प्राप्त करते हुए देख रहे हरे हरे रंग का एरिया और तीसरा हमें हम देखत असमान एलाब को दिखा रहा है और अगर नीचे अगर आप डाइग्राम होसे कंपेर किया जाए तो जो एका धिकारी उत्पादन कर रहा है वह पूर्पत्योगत्या की तुल्ला में कम कर रहा है जो एका धिकारी कॉस्ट बियर कर रहा है वह पूर्पत्योगत्या की तुल् कहते हैं एक अधिकारिक प्रतियोगी फर्म का उत्पादन इस्थर पूर्प्रतियोगी फर्म के उत्पादन इस्थर से काफी कम है आएए अब हम उन प्रस्णों को डिसकस करते हैं जो आपके मन में उठ रहे होंगे सबसे पहला प्रस्ण सामानिता हमारी मन में उठता है पूर्प्रतियोगी फर्म का उठता है बाजार की एक ऐसी अवस्ता जिसमें मात्र तीन विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् विशुद बाजार प्रतियोगिता कहलाईगी, जबकि इन तीन विश्यस्ताओं के अत्रिक जैसे विक्रे लाक्तों का अभाव, एक मात्र कीमत, पूर्ड जानकारी, संसादनों का पूर्ड, आवागमन, नित्यादी ये सब भी समलित हों, तो ऐसी अवस्था को हम परफेक्ट कंप्टिशन या पूर्ड प्रतियोगिता कहते हैं, यदि MCMR को दो बिभीन बिंदूओं पर काटता है, तो कौन सा बिंदू संतुलन का बिंदू कहलाएगा, सामाने ते हम कंफ्यूज हो जाते हैं, जब हम देखते हैं कि MCMR को दो अलग-अलग बिंदूओं पर काट रहा है संतुलन सर्थ के लिए ये आवश्यक है कि number one, MCMR को इंटरसेक करें, या MCMR के समान होना चीए और इस बिंदू के बाद MCMR से अधिक हो जाए, तो जो right most point, सबसे दाई तरफ जो इस्थित होगा, जहां पर MCMR को नीचे से प्रतिशेदित कर रही होगी, वह बिंदू, संतुलन का बिंदू कहलाएगा, इसका मुख्य लक्ष है कि इसके अंदर इस बिंदू पर वह लाब का आखरी बूंद भी प्राप्त करने में सफल रहती है, कीमत विभेद तथा वस्तु विभेद में अंतरस्पस्ट करें, कीमत विभेद एकाधिकारी में पाया जाता है, जबकि व अलग-अलग क्रेताओं से अलग-अलग कीमत वसूलता है, इसका बेस्ट एक्जामपल है कि अब ऐसा हो सकता है किसी कंपनी का अपने देश में एकाधिकार हो, लकिन जब वही कंपनी अपने उसी प्रोडक्ट को इंटरनेशनल बाजार में बेशती है, तो उसको काफी कम की कीमत करने के बेचना पड़ता है क्योंकि वहां उसको प्रतियोगता का सामना करना होता है, साथ ही अगर किसी लोकालिटी में एक ही डॉक्टर है, तो समान बीमारी के लिए वह अलग-अलग आए इस तरसे सम्मंदित व्यक्तियों से अलग-अलग फीस ले सकता है, इसको हम क कीमत विभेत की संग्या से विभूशित करेंगे, जबकि यदि कोई उत्पादक अपनी बस्तू में थोड़ा सा रूप रंग आकार बदल करके अलग-अलग कीमत वसूलता है, तो ऐसी स्थिति को हम बस्तू विभेत कहते हैं, अगर हम किताबों की बात करें, तो किताब को अगर library edition होता है, तो आप देखे, लायबरी एडिशन में ठोड़ा सा प्रिंटिंग अच्छी हो जाती है, ठोड़ा binding उसकी अच्छी हो जाती है, लेकि लागरी edition की जो कीताबे हैं, वो सामान स्थिडंट एडिशन से, याикомॉमि पब्लिकेशन से काफी अधिक होती हैं, तो वो समान बस्तू का उसमें content समान है लेकिन कीमत अलग-अलग वसूला जा रहा है। इस पूरे discussion के दौरान हमने पाया कि संसाधनों का अन्कूलतम प्रयोग पूर पृतियोगिता में ही पाया जाता है। क्योंकि पूर्प्रियोगता एक बात रहसी अवस्था है जिसमें दीर काल में नियूंतम लागत और नियूंतम कीमत पर अधिक्तम बस्तु की उपलब्रता बाजार में सुनिश्चित होती है। फिर वो चाहे एक आधिकारी हो, चाहे दोयाधिकारी हो, चाहे अलपाधिकारी हो, इन सभी में कहीं ना कहीं वो भोक्ताओं का सोसल होता है, कहीं ना कहीं संसाधनों का अलप प्रियोग होता है, क्योंकि लाभ ही डॉमिनेट करता है, आज के लिए इतना ही काफी है, धन्यवा झाल झाल